हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ का हिंदी प्रज्ञा UP BOARD का पाठ बारह। पाठ का नाम है पहरुए_सावधान_रहना। इस पाठ का हम सभी प्रश्न उत्तर देखेंगे। तो चलिए अभ्यास प्रश्न की ओर चलते हैं। इसमें हमारा प्रश्न दिया है, दी गई पंक्तियों के आधार पर कविता को आगे बढ़ाइए। यहाँ पर देखिए हमने कविता को आगे बढ़ा कर लिखा है, सुनो सुनो हे भाई बहना, हरदम सावन तुम रहना, दुश्मन के प्रति सचेत रहना, देश प्रगति तुम्हारा गहना। देखिए हम इस कविता को आगे बढ़ाए हैं। चलिए अगला प्रश्न दिया हमारा विचार और कल्पना। इसमें हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, नए युग की पतवार किन के हाथों में है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, नए युग की पतवार सतर्क सावधान देश के रक्षकों के हाथ में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर। इसमें कह रहा है, स्वतंत्रता के बाद आज भी अनेक ऐसी समस्याएं हैं जो देश को तोड़ने में लगी हुई हैं, बताइए। इसमें हमारा दो का है, ये समस्याएं कौन-कौन सी है, आप इनको सुलझाने में क्या सहयोग दे सकते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा, स्वतंत्रता के बाद देश को तोड़ने वाली कुछ प्रमुख समस्याएं हैं आतंकवाद, क्षेत्रवाद, जातिवाद और सांप्रदायिकता आदि। हम सांप्रदायिक सौहार्द कायम रखकर अपना सहयोग दे सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर। इसमें कह रहा है, हमें अपने जीवन में कई चीज़ों से सावधान रहने के लिए कहा जाता है। सोच कर लिखिए आपको किन किन बातों से के प्रति सावधान रहने को कहा जाता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, हमें जीवन में बुरी आदतों एवं बुरे लोगों की संगति से बचने या इनसे सावधान रहने के लिए कहा जाता है। हमें स्वयं के संसाधनों से संतुष्ट रहने के लिए एवं किसी भी प्रकार के लालच से बचने के लिए कहा जाता है। हमें अपने शत्रुओं से सावधान रहना, हमें नशे की लत से भी सावधान रहने को कहा जाता है। आगे का प्रश्न दिया हमारा कविता से। इसमें हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, जीत की रात से कवि का क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, जीत की रात से कवि का तात्पर्य स्वतंत्रता प्राप्ति की रात से है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर। इसमें कह रहा है, ले युग की पतवार किसके लिए कहा गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, सीमा के पहरेदारों के लिए कहा गया है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर। इसमें कह रहा है, निम्नलिखित पंक्तियों के भाव स्पष्ट कीजिए। इसमें हमारा पहला पंक्ति है क नंबर, खुले देश के द्वार अचल दीपक समान रहना। इसका भाव स्पष्ट हो जाएगा, देश स्वतंत्र हो गया, दीपक के समान अचल रहकर इसे प्रकाशित करना नागरिकों का कर्तव्य है। चलिए अगला देखते हैं ख नंबर। ख नंबर कह रहा है, क्योंकि नहीं मिट पाई दुख की विगत सावली कोर, इसका भाव स्पष्ट हो जाएगा। पराधीनता के समय में हुआ देश का शोषण तथा अभाव और हानि दूर नहीं हो पाई। चलिए अगला देखते हैं ग नंबर। ग नंबर का रहा है, ले युग की पतवार बने अबुंधी महान रहना, इसका भाव स्पष्ट हो जाएगा। समुद्र के समान महान बनकर नए युग में स्वतंत्र देश का मार्गदर्शन करना और उसे आगे बढ़ाना। चलिए अगला देखते हैं चार नंबर प्रश्न। चार नंबर प्रश्न कह रहा है, कवि पहरुओं को सावधान रहने के लिए क्यों कह रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, कवि देश की सुरक्षा करने के लिए पहरुओं यानी पहरेदारों को सावधान रहने के लिए कह रहा है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं पाँच नंबर। कविता की रिक्त पंक्तियों को पूरा कीजिए। देखिए हमने यहाँ पर पूरा करके दिखाया है। ऊंची हुई मशाल हमारी, शोषण से मृत है समाज, आगे कठिन डगर है, कमजोर हमारा घर है, शत्रु हट गया लेकिन उसकी किंतु आ रही नई जिंदगी, छायाओं का डर है, यह विश्वास अमर है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न। आगे दिया भाषा की बात। प्रश्न वन करा है, दीप्तिमान में दीप्ति शब्द में मान प्रत्यय जुड़ा है। मानमती वानवती के जुड़ने से संज्ञा शब्द विशेषण बन जाता है। नीचे लिखे शब्दों में मान वान जोड़कर नया शब्द बनाइए। देखिए यहाँ पर हमने लिखा है बुद्धि में हमने मान जोड़कर बुद्धिमान बनाया है, गति में मान जोड़कर गतिमान, गुण में वान जोड़कर गुणवान, शक्ति में मान जोड़कर शक्तिमान, रूप में वान जोड़कर रूपवान। देखिए इसमें हमारा इतना ही प्रश्न दिया था जो हमने आपको बता दिया। तो इसका हम अगला जो पाठ है पाठ तेरह बहुत ही जल्द लेकर आएंगे। तो धन्यवाद दोस्तों।